Hi everyone, this is Anam. Welcome to PhD Jobs and Admission. So, आज के इस लेक्टर में हम अविदेश प्रताप सिंग युनिवर्सिटी के PhD इंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए हम Research Methodology पर कुछ important MCQs आज के सेशन में डिसकस करने वाले हैं. तो काफे important session होने वाला है, मैं आपको बता दू कि आपके जो Research Methodology के MCQs है, आज के सेशन में मैंने वो MCQs आपके साथ डिसकस करा है, जो जनरली आपके PhD इंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूचे ही चाहते हैं. मैं आपको बता दू कि आपको पता होना चाहिए, अविदेश प्रताप Singh University का जो पहले PhD इंट्रेंस एग्जामिनेशन आपका कंड़क्ट हुआ था, यह आपकी जो डेट थी तब 22nd of July 2022 आपकी PhD इंट्रेंस एग्जामिनेशन की डेट थी, लेकिन अब उस डेट को चेंज क करवाया जागा, तो आपके पास more than a month remaining है, इस more than a month, यानि एक महीं ने से भी जाद आपकी पास time बचा हुआ है, आपको जल से जल preparation को start करना है, तो बता दू शौट में कि आपको किस तरीके से सारे चीज़ों को follow करना है, और आगे मैं आपको बता दू, आगे वीडियो में मैं आपको बताने वाली हो कि आपका schedule जो जिस तरीके से change हुआ है, उस notification का भी मैंने screenshot आपको आगे बता रखा है इसी वीडियो में, तब मैं next आपको बता दू, आपको जो PSG inference examination है, उसमें आपको total 100 MCQs पूछा जाता है, ठीक है, 100 MCQs को उनने 50-50 MCQs में convert करा है, ठीक है, अब यह जो first आपको 50 MCQs पूछा जाता है, यह आपको research methodology पर पूछा जाता है, remaining 50 MCQs जो है, यह आपको आपके subject से specific पूछा जाता है, अब इसके लिए syllabus है, research methodology का तो आपना journal syllabus है, जो मैं आपको पढ़ाते रहती हूँ, जैसे meaning of research, characteristics of research, steps of research, यह होता है आपके research methodology का syllabus, और आ आपके जो official website पर जो syllabus है, वो वाली link मैं आपके साथ नीचे description box में share कर रहा है, जिससे कि आप directly इस link पर जाकर आपके syllabus को follow कर सको, अब जैसे कि आपको बता है, 100 MCQs पूछ जाता है, जिसको 50-50 में divide कर रहा है, यह अगर आप 50 MCQs पूछा जाता है, जिसको 50-50 में divide कर रहा है तो मैं आपको बता दू, research methodology पर हमको complete course प्रोवाइड करते हैं, जैसे क्याप screen पर देख सकते हो, video lectures, notes, mock papers, और 1500 PLUS revision MCQs PDF, तो इस तरीके से हमको सारा content नेकी जगह पर प्रोवाइड कर रहे हैं, याद रखेगा हापको दोनों language में हम आपको content प्रोवाइड करते हैं, research methodology का Hindu as और यह हमारे content से हम guarantee देते हैं कि 100% questions examination में हमारे इस ही आपको content से पोझे जाएंगे तो यह पर 100% guarantee के साथ हम आपको content provide कर रहे हैं तो आपको टाइम लेस्ट नहीं करना है जल से जल course को purchase करना है पर्चस करने के लिए screen पर यह जो number आपको नज़र आ रहा है इस number पर आपको WhatsApp के तुरू हमें contact करना है और आप हमारे app के तुरू study material को access कर सकते है जो कि है global online app जिसकी मैंने link आपके साथ नीचे comment section और description box में भी share कर रहे है so that's it and let's begin with the video so एक बारी mcqs start करने से पहले मैं आपको अच्छी तरिकी से हमारे content जो हम आपको provide करते हैं study material हम आपको provide करते हैं उसके बारे में एक बार में आपको फटक से बता दू कि हमारे इस course में हम आपको video lectures, mock tests, notes प्रवाइट करते हैं और 1500 plus mcqs revision pdf यह सारा जो content आप देख रहे हैं स्क्रीन पर यह आपको एक ही जगा मिलेगा कई students क्या करते हैं internet से study material refer करते हैं so internet पे जो language use करी जाती है बहुत difficult language use करी जाती है जिससे कि आपको समझ नहीं आता है क्या लिखा हुआ है किस तरीके से यह जो content है आपको किस तरीके से read करना है कितना content आपको follow करना है क्योंकि हम हमारे course में आपको बताते हैं आपको कितना study material use करना है बहुत जादा भी ने आपको पढ़ना है बहुत सारी चीज़े हमारे course में आपको बताते हैं सो हमारे जो course है हम आपको guarantee के साथ केते हैं कि हमारे इसी course से आपको exam में 30-35 questions directly पूछे जाएंगे जल से जल आपको course को purchase करना है purchase करने के लिए screen पर जो number नज़र आ रहा है इस पर WhatsApp की तरो हमें contact करना है याद रखेगा normal course number पर नह स्टार्ट करने से पहले मैं आपको जल्दी से एक बारी बता दूँ यह कर रिवाइस केडियूल है यादि आपका स्केडिल जो है APS आवदेश प्रताप सिंग उनिवर्सिटी का जो पीजी इंश्वेंस इसका स्केडियूल ने चेंज कर दिया है और यह जो आपकी notification आई थ आप्लिकेशन पर देर हमें यह उपन कर रही थी लेकिन अप इन्होंने क्लोज कर दिया है और आपकी जो हाट कॉपी है आपकी जो हाट कॉपी होगी रिशीप की आपको इस एड्रेस पर जैसे कि आप देख रहे है इसी यूणिवर्सिटी के आड्रेस पर आपको सबमिट क करवाय जा रहा है यहां पर इनने टाइम भी आपके साथ शेयर कर रहा है विच इस एलेवन एम टु वन पीम ठीक है यानि सुबह ग्यारा बज़े से दुपर एक बज़े की पीच में आपका एक्जामिनेशन कंड़क करवाय जागा तो यह नोटिस रही आपकी जो के फिर से इन्होंने चेंज कर रहा था तो इस नोटिफिकेशन का मैंने स्क्रिन शॉट आपके साथ शेयर कर रहा है तो आपका अच्छी तरीके से देट वगरा याद रखना है तो एक परिकलपणा का स्रोथ नहीं है डश इस प्रश्म में पता करना है कि दिये गये विकलपों में से कौन सा एक ऐसा option है जिसकी help से आप hypothesis को lay down नहीं कर सकते हो नहीं hypothesis का बना सकते हो अब इस प्रश्मन के एक word आ रहा है एक term आ रहा है जो कि बहुत important है hypothesis यानि परिकल्पना ये होती क्या है आपको पहले इसका अर्थ पता होना से तभी आप इस प्रश्मन को solve कर पाऊ गया परिकल्पना hypothesis एक tentative statement होता है अब tentative statement का अर्थ क्या होता है इसका meaning क्या होगा tentative का मतलब क्या होता है कुछ समय के लिए आप मान लेते हो कि ऐसा करने से ऐसा हो सकता है उससे हम कहते है tentative मतलब temporary आप कुछ समय के लिए मान लेते हो ऐसा करने से हो सकता है आगे चलकर ऐसा हो जा अपकी रिसर्च में कुछ चीजों पर भ diferर लानी करते हो नहीं आपके जोद में आगे चलके दिफ़र डिफरेंट डिफरेंट प्रिकार के थो आप उस भविश्यवार्णी को आपके उसका परिक्षन करते हैं आप आपकी परिकल्पन का बिसिकली उसका परिक्षन करते हैं आपकी hypothesis को test करते हैं आपकी research में तो इसी को हम कहते हैं hypothesis जाएक बर मैं फिर से repeat कर रही हूँ परिकल्पन याणि hypothesis यह होती है एक tentative statement एक temporary statement कुछ समय के लिए आप मान लेते हो आपकी जो भविश्यमाने आप करते हो उसका आपकी शोद में परिक्षन करते हैं उसे क्या हम कहते हैं परिकल्पन और hypothesis अब इस प्रश्में मैं कि आपको किसी चीज के बारे में understanding हो जाना without any proof किसी चीज का आपके पास proof नहीं है लेकिन आपको वो सारी चीज़े समझ में आ जा रही है उसे हम कहते हैं intuition जिसे हम six sense भी कहते हैं intuition क्या होता है कि आपको किसी phenomenon के किसी topic के बारे में आपको understanding हो जाती है वो जली से लेकिन आप उसको proof नहीं कर पाते हैं उसका कोई proof नहीं होता है without any proof आप उसे understand कर पाते हो उसी को हम कहते है intuition याई आप understand कर पा रहे हो तो yes hypothesis भी वही तो करती है आपको जो understanding होती है उसे के basis प hypothesis ऐसे चीज़ों पर करने चाहिए जो कि पहले से आपको प्रूफ नहीं हो जो चीज़ प्रूफ नहीं होती है उसी को तो हम test करेंगे हमारे research में okay so intuition के help से intuition यह एक source है जिसके help से आपकी hypothesis लेडाउन कर सकते हो तो यहाँ पर आपका विकल्ब पर सही हो जाएगा expression का सही उत्तर हो जाएगा उसी तरीके से विकल्ब भी knowledge जिसे हम केते हैं ज्यान अब knowledge क्या होता है अब जैसे कि मान लीजिया आप किसी चीज़ के experts है आप कोई heart specialist है सो आपको सारी information पता होती है कि heart के बारे में heart disease कैसे होती है चेस्प में पेन होने के वज़े से ब्लर्ड लेवल के वज़े से खौलिस्ट्रोल लेवल की वज़े से हो सकते है हाइड di Disicihing हो और भी होना तो आपको जो भी ग्यान होता है अपको जो भी knowledge होता है आपको एक पटिक्रिक्तолियोikanर स्समयीय चीज़ लए में तबह sincer hypothesis लेडाउन कर सकते हो सो knowledge एक ऐसा source है यह ज्यान एक ऐसा श्रोथ है जिसकी help से आप परिकलपना को लेडाउन कर सकते हो और परिकलपना का श्रोथ कर सकते हो यहां पर knowledge बहुत important role play करता है hypothesis को लेडाउन करने में देन हम डारेक्ली option जी देखेंगे theory theory यह निस अब theory क्या होती है याद रखेगा जब भी theory word आते है उसका मतलब होता है कि उसमें कोई ना कोई चीजा होती है कि concept यह उसका आजाता है वह theory already proved होती है तो theory जो होती है आप उसका यूज कर सकते हों जैसे मानने जी किसी रिसर्चर ने पुराने रिसर्चर ने किसी चीज़ पर theory डेवलप कर दी हो ओके वह theory का आप यूज करोगे आगे further research करने के लिए उस theory का यूज करोगे hypothesis लेड़ाउन करने के लिए मानने जी आगे और कुछ topic पर आप research करें को दूसरों topic इस पर आप research कर रहे हो तो आप क्या करोगे उसी theory का जो पुराने रिसर्चर ने theory डेवलप करी उसी theory का यूज लेड़ाउन करोगे तो यहां पर theory एक ऐसा source है सिध्धान भी एक ऐसा स्रोथ है जिसके help से आप पारीकलपना को लेड़ाउन कर सकते हैं hypothesis को बना सकते हो लेकिन यहां पर आपको जो option C दिया गया है उर्जा यानि energy आप में जितनी energy होंगी उतनी अच्छी आप hypothesis यहां पर आपका energy इस प्रशन का आपका सही उत्तर हो जाएगा ओके लेकिन intuition knowledge और theory यानि सहज बोच ग्यान और सिध्धान एक एक ऐसा source है जिसके help से आप hypothesis को लेड़ाउन नहीं कर सकते हो तो यहां पर आपका विकल्प सी इस प्रशन का सही उत्तर हो जाएगा अगला प्र अगर कोई अध्यान है वह विश्वशिन है बनी कोई study है अगर कोई study है यह reliable study है तो उसका अर्थ क्या होगा उसका meaning क्या होगा उसकी परीभाशा क्या होगी यह पता लगाना है हमें इस प्रश्म में रिलाइबल यह है क्या पर आपको यह पता होना चाहिए है, रिलाइबल आपके research की characteristics में से एक characteristic होती है, जो कि बहुत important होती है, रिलाइबल, reliable यह characteristic होती है, research की, याद रखिएगा जैसे कि आपको exam में reliable पूछा गया है, तो आपको हो सकता है, आपको next time, आपका जो exam आने वाल होता है, तो देखिए, जैसे कि reliable क्या होता है, पहले तो हम यह देखेंगे, फिर one by one हम सारे विकल पोह देखेंगे और पता लगाएंगे कि कौन सा विकल इस प्रशन का हमारा सही उत्तर हो जाएगा, अब reliable क्या होता है, reliable यानि जैसे आप कोई experiments perform कर रहे हो, आप कोई प्रय अब किस तरीके से यह हम उधारन के थुरू देखेंगे, एक example के थुरू हम देखेंगे, अब जैसे मान लीजिए, किसी ने अपना weight check करा weighing machine पर, okay, weighing machine पर आप तीन बार मैंने weight check करा, तो हर तीन बार, अगर मैं weight check करी तो तीन बार मेरा 40 kg आ रहा है, okay, तीन बार weight करने पर मे जैनी मैं कितने, हर बार अगर weight करू, और मेरा हर बार weight same ही आया, ऐसा नहीं हो रहा है कि पहले case में मेरा 40 kg आ रहा है, दुसरे में 50 तैसरे में 60, okay, मतलब मैंने हर बार weight करा, और मैं 4 to 5 times और मैं अगर weight कर लहू अपना, तो हर weight में, हर 5 times अगर मैं weight कर लो, तो 5 times मेरा 40 kg यह तो इस case में मैं कहूंगी मेरे जो यह machine है, मेरे जो वेंग machine है, यह reliable है, क्योंकि यह मुझे हर बार same result दे रही है, हर बार major करने पर, हर बार चीजों को major करने पर मुझे same result मिल रहे है, मुझे stable result मिल रहे है, तो उसे हम कहेंगे reliable, तो यही आपको विकल B में भी दिया गया है, the major device को concept, stable on different occasion, यानि एक ऐसी concept है, ऐसी device है, जो अगर आप major कर रहे हो जिस चीजों को, और major करने पर, different occasion, different occasion यानि क्या, हर अलग-अलग व्यक्त पर, हर अलग-अलग time पर, आपको कहा मिल रहे है, same ही result मिल रहे है, same ही measurements मिल रहे है तो उसे हम कहते है, reliable, तो आपका expression का, B option आपका सही हो जाएगा, ओके, अधार नाओ के लिए, तैयार किये गए, उपाय अलग-अलग, अवसरों पर, स्थर होता है, यानि आपके, आप चीजों को major कर रहे हो, आप माप रहे हो, और आपकी जो device है, वो आपको, अलग-अलग अवसरों पर, सेम ही result बता रही है, तो यह होती है, आपकी reliable, अब जो incorrect option है, जो option बज गया है, उसे भी हम, जल्दी से देख लेते हैं, option A, विकल्प A पर आपको दिया गया है, it was conducted by a reputed of researcher who can be trusted, so reliable study, उसे नहीं कहेंगे, कि कोई repetitious researcher है, कोई बहुत जादा, जिनको बहुत ज study को हम नहीं कहेंगे reliable, या पर आपको विकल्प A जो दिया गया है, यह गलत उतर दिया गया है, उसे तरीके से विकल्प C, the findings can be generalized to other social settings, यानि आपने जो आपके result आ रहे है, आपके result आ रहे है, आप डूसरे social settings में भी उसको generalize करती है, यानि उसका दूसरे social settings में भी उपियो करने पर चीज़े, same I measurement आपको same ही मिले, या पर आपका विकल्प C भी गलत हो जाएगा उसे तरीके से विकल्प D, the method is clearly enough for the research to be replicated, यानि अनुसंदान को आप क्या कर रहे हो, दो बारा repeat करोगे, आप क्या कर उसको धोरा रहे हो, अब फिर से उसको repeat कर रहे हो, so repeat करने में, या आप क्या करते हो, उस research को replicate करने की कोशिश करते हो, उस research को फिर से perform करने की कोशिश करते हो, आप देखते हो, कि ये नए क्या मिल सकते है इस result, और क्या आ सकते है result, so ये आपकी replicated, replication हो सकता है, आपकी replication की definition होती है, जो कि आपकी ये भी एक characteristic होती, लेकिन ये reliable की definition नहीं होगी यहाँ पर आपका विकल्ब जी इस प्रशन का सही उतर नहीं होगा यानि आप ऐसे डिवाइल जिस पर आपको इचीजों को माप रहे हो मेज़र कर रहे हो और अलग-अलग आऊसरों पर आपको सेम ही result मिल रहे है तो उसे हम केते हैं reliable अगला प्रश एक short design क्या है What is a research design? So, इस प्रश्मे में पुछा जा रहा है कि शोथ की design जोती है, यहनि research design जोती है, उसकी परिभाशा, उसकी definition, उसका earth क्या होगा, उसका earth उसकी definition हमें किस विकल्प में दी गया है, हमें यह पता लगाना है. So, research design याद रखेगा, आपके जो research process होता है, उसका second step होता है, first step तो आपका research problem होता है, second step आपका research design होता है, हम research design क्या होता है, research design में आप क्या करते हो, शोथ करता है, क्या करते है, जो researcher है, वो क्या करते है research design में आपको यह पता लगाना चाहिए, So, research design याद रखेगा, जिसे हम blueprint भी कहते है बहुत important है आपको exam में ये भी पुछा जा सकता है what is the blueprint आपको confused नहीं होना है याद रखना है research design को ही blueprint भी कहते है research design का ही दूसरा नाम होता है blueprint अब research design research design है यानि किसी चीज़ कि आप कुछ आप सोचो कि उसके बारे में कि कि आप किस तरीके से उसको आप perform करने वाले हो research design research को आप किस तरीके से हगे चल कर perform करने वालो कौन कौन से steps आप perform करने वालो कौन सी research का कौन सी शोद का उपियोग कर आप आपकी research perform करोगे कौन सी आप किस तरीके से hypothesis लेडाउन करोगे, अब कैसी सैंपल बनाओगे, कैसे आप नमूनों को चुनोंगे, अब कहां से चुनोंगे, किस एरिया से चुनोंगे, किस पर आप study perform करने वाले हो, उसका society पर क्या benefit हो सकता है, उसका benefit उसका objective क्या हो सकता है, आप data किस तरीके से collect करोगे आपके नमूनों से आप कहां से data collect करने वाले हो, आप किस तरीके से data को analyze करने वाले हो, किस तरीके से आप आपके result बताने वाले हो, किस तरीके से आप आपकी research करने वाले हो, यह सारे आप आपकी research design में करते हैं, यानि research design में आप planning करते हैं, blueprint का भी मतलब होता है planning, planning आप जैसे किसी चीज को पर रहूंगा इतने समय में यहां पर जाओगा तरीके से आप रिसर्च में भी करते हैं क्योंकि रिसर्च जो होता है आपका यह वन और टू मंच का नहीं होता है रिसर्च आपको थ्री टू सिक्स तक परफॉर्म करने होता है बहुत लॉंग डियूरेशन होता है बहुत कार की शोद यूज करने वाले कैसे जो डेटा होता है उसका विशलेशन कैसे करेंगे डेटा को किस तरीके से एककत्र करेंगे इस सारे चीज़े आप रिसर्च आपने शोद डिजाइन में पहले सही बता देते हैं तो याद रखेगा रिसर्च डिजाइन की डेफिनेशन हो याद हम डिजाइन को किस टरीके से काम करने वाले हो इस का भ्रेम अब दाचा बना लेते हो इस KHम्रहन अर्विशलेशन के लिए एक रूप रेखा पहले से एक बना लेते हैं रूप रेखा कि आप किस तरीके से डेटा का विचलेशन करोगे हर एक स्टेज में हर एक चरण में आप उसका किस तरीके से डेटा का एकत्र करोगे किस तरीके से विचलेशन करोगे उसका ये सारा आप आपके research design में short design में बता देते तो ये हो गए आपके सही definition, correct definition आपके research design की और शोध design की अब जो बज गया है विकल्प उन्हें भी हमें किकबरी देख लेते हैं विकल्प A, a way of conducting research that is grounded, that is not grounded in theory, यानि अनुसंधान करने का एक तरीका जो संदर्बत पर अधारित नहीं होता है यहाँ पर बता रहा है कि research design ऐसा भी होता है जिसमें आप research conduct करते हो जो कि grounded in theory नहीं होता है grounded in theory यह मतलब नहीं होता है। कि आप data collect कर लेते हो, आपके पास data collect कर लेते हो आप पहले, दिन उस data को analyse करकर त्योरी डेवलाप करते हैं उसे हम कहते हैं grounded in theory यहाँ पर research design का यह मतलब नहीं होता है research design का मतलब होता है planning करना आपका जो विकल्ब ए है अनि संधान करने का तरीका जो सिद्धान पर आधारित नहीं है यह गलत बजाएगा उसे तरीके से विकल्ब इस choice between using qualitative and quantitative methods यानि आप क्या कर रहे हों आप choice करें आप चुन रहे हों कि आप कौन सा method उपयोग करोंगे आप कौन से method का आप कौन से तरीकों का उपयोग करोंगे क्या अप गुनात्मक तरीकी का उपयोग करोंगे फिर मात्रात्मक तरीकों का उपयोग करोंगे आपके research में तो उसे हम research design कहते हैं कि नहीं, तो यहाँ पर आपका विकल्प बीबी गलत उत्तर हो जाएगा, उसे तरीके से विकल्प सी, the style in which you represent your research findings, for example, a graph, यानि वो शेली जिसमें आप अपने शोद के निशर्श प्रतूत करते हैं, उधारन के लिए एक graph, यानि यहाँ पर आपको बता या तो आप graph में present करते हो, या तो आप table में present करते हो, जैसे for example, हमें यहाँ पर graph दिया गया है, okay, so आपके जो research के जो भी आपके परिक्षन आ रहे हैं, जो भी आपके रिजल्ट आ रहे हैं, उसको आप क्या कर रहे हो, कोई भी एक graphical form में represent कर जैसे अपने graph में represent किया, so इसस आप every stage में जो data collect करने वाले हो, किस तरीक से data को एकत्र करने वाले हो, किस तरीक से इसको वेसलेशन करने वाले हो, इस सारे चीज़े आपके research design में बताते हो, तो इस प्रशन का आपके सही उतर हो जाएगा vehicle D, अगला प्रशन, data को notes recording और video tape की रूप में दर्शाया गया है, data represented in the form of notes, recordings and video tapes in, इस प्रशन में हमें ये find out करना है, ये पता लगाना है, कि data को notes, recording और video tape के रूप में दर्शाया गया है, तो वो कौन सी research का, कौन सी अनुस्तन धान का example होगा, अब आपको याद रखना है, आपके जो दो research mainly जो होती है, जैसे qualitative and quantitative मतलब गुनात्मक and मात्रात्मक, गुनात्मक अनुसंधान में आपके पर जो भी data होगा, वो notes, recording और video tape के रूप में होगा, यहाँ पर आपका विकल्प A correct हो जाएगा, then विकल्प B, मतलब option B आपको given है, मात्रात्मक अनुसंधान, मात्रात्मक जिसे आपको नाम देखकर ही इसका अर्थ पता लग रहा होगा, मात्रात्मक जिसे हम quantitative कहते हैं, जो numbers को दर्शाता है, मात्रात्मक अनुसंधान में हमारे पर जो भी data होता है, यह numbers के रूप में होता है, मात्रात्मक अनुसंधान में हमारे पर जो data होगा, वो numbers के रूप में होगा, जैसे किसी की उमर, किसी के height, किसी की उचाई, किसी का वजन, यह आपका मात्रात्मक अनुसंधान के examples होगे, जो आपको विकल्प B है, यह गलत हो जाएगा, देन विकल्प C आपको given है, experimental research जिसे हम प्रयोगिक अनुसंधान केते हैं, प्रयोगिक अनुसंधान ऐसी अनुसंधान होती है, जिसमें basically आपके पास जो data होता है, इसमें भी आपके पास जो data होगा, वो number के रूप में होता है, और experimental research में और प्रयोगिक अनुसंधान में आ mainly आप जो variables होते हैं, जो चर होते हैं, उनके बीच में कैसा संभन्ध है, उसको पता लगाते हो, मतलब cause and effect relationship आप find out करते हो, so experimental research, मतलब प्रयोगी अनुसंदान में भी आपके पास जो data होता है, ये numbers के रूप में होता है, so यहापर आपका जो option C, जो विकल्प C है, ये भी incorrect हो जाएगा, so आपके पास ऐसा data, जो notes, recording और वीडियो टेप के रूप में दर्शाया गया है, so यह आपका गुनात्मिक अनुसंदान में example होगा, मतलब qualitative research का example होगा, so यहापर आपका जो correct option हो जाएगा, correct विकल्प हो जाएगा, वो है आपका option A, और विकल्प A, अगला प्रश्न हो, उचित sampling के लिए, नेम लिखित में से कौन सा up-to-date पुर्णो और वैनियो होने चाहिए, which of the following should be up-to-date, complete and affordable for proper sampling, so इस पुछा जाएगा, कौन सा ऐसा विकल्प है, जिसमें हम complete information मिलती है हमारे sampling के लिए, जिसको हम हमारे sample के लिए चुन लेते हैं, ऐसे ऐसे व्यक्ति, जिनको हम हमारे sample के लिए चुन लेते हैं, उनके बारे में complete detail, up-to-date details होती है, वो सारी detail होने चाहिए, सो वो कौन सा एक ऐसा option है जिसमें ये सारे चीज़े मौजूद होती है सारे चीज़े present होती है सो याद रखिएगा वो होती है आपकी sampling frame अब sampling frame क्या होता है जैसे मान लिजिए आप क्या करते हो population होती है भी मान लीजिए आपकी population है मैं स्टैडी कर लहा है पूरी population परता हम research नहीं perform कर सकते हैं, तो आप क्या करते हो, कि population लेते हो, population में जितने लोगी जिसे मान लीज़े, मैं यहाँ पर study कर रही हूँ, मैं study कर रही हूँ, जो जो लोग smoking करते हैं, उनके lungs पर कैसा affect होता है, तो smoking करने से lung पर कैसा affect होता है, यह study में perform कर रही हूँ, मुझे यह अध्यान करना है, सो मुझे ऐसे लोगों का अपने sampling frame में लेना होगा, ऐसे लोगों का मुझे detail, उनका name proper, उनकी age, सारी information लिखना होगा, एक proper, एक sheet पर, इसे लोग लेना होगा, जिनकी जो smoking करते हैं, जो smoking नहीं करते हैं, उनको तो मैं अपने अध्यान में नहीं लोगा, जो smoking करते हैं, उनहीं को लोगा, एक list बना कर, उनकी सारों का नाम लिखोंगी, उनकी detail हो जाएगी, उनकी age हो सकती है, कोई भी detail जिस पर आप study कर रहे हो, तो आप पूरी एक sheet में detail लिख लेते हो, एक list बना लेते हो, जिसमें आपकी population में जो जो व्यक्ति पर आप research करने वाले हो, उनकी एक list बना लेते हो, सु से हम कहते है sampling frame, इसे हम कहते है sampling frame, अब इस list में क्या होता है, सारे लोगों का नाम, उनकी information अब को जो जो चाहिये होता है, अब proper इस list में उनकी information लिख लेते हो, एक पर्सन के आप सारी information लिक लेते हो अब आप sample आप यहां से choose करते हो आप randomly यहां से जो भी टेकनिक आप use करोगे जिससे आप stratified sampling ले रहे हो किसी भी तरह की किसी भी type की sampling के लिए आप क्या करते हो इस list में से अपने sample छुन लेते हो इस list में से सारे व्यक्ति को छुन लेते ह तो इस तरीके से आप sampling frame बनाते हो और यहां से आप proper अपने samples को यानि अपने नमूनों को चून लेते हो जिस पर आपको research perform करनी जिस पर आपको short perform करनी है यहां पर हमें क्या पूछ रहा है प्रश्न में आपको वो भी देखना होगा up-to-date information complete और affordable जो होता है sampling के लिए तो वो होता है आपका sampling frame याद रखेगा बहुत important है sampling frame पर exam में generally question पूछे ही जाते हैं अब यहां पर जो remaining options है जो बजगए option उन्हें भी हम एक एक बारी देख लेते हैं sampling technique जिसे हम कहते हैं नमूना तक्निक अब नमूना तक्निक क्या होती है जिसमें आप different different techniques के थो जिसे आप probability sampling non probability sampling आप simple random sampling से आप आपके samples को पर study करोगे या फिर आप को भी कोई भी sampling method जिस पर आप research perform करने वाले हो उसे हम कहते है sampling technique तो बहुत सारे sampling method होते हैं आपके stratified quota cluster यह सारे आप perform करकर आप आपके samples पर study कर तो उसे हम कहते है sampling technique और नमूना तक्निक तो यहाँ पर नमूना तक्निक में तुम आप proper detail नहीं बताते हो then respondents, respondents क्यों होते हैं यह आपके samples के मिलने वाले आपको response जो लोग आपको response कर रहे हैं जिनके तो आपको information मिल रहे हैं उसे हम कहते है respondent उत्तर दाता है तो यहाँ पर उत्तर आता है तो यह हम नहीं कहेंगे कि complete detail होती है तो यहाँ पर आपको सीवी गलत हो जाएगा उसे तरीके से विकल दी tools for data collection जिन data collect करने का data एकत्र करने का tool उपकरन तो यहाँ पर आपको पता है data collection tool क्या होते है आपके जैसे questionnaire और आपकी सारे observations, interviews तो यह सारे होते हैं आपकी data collection tools ना के जिसमें आपकी पास सारी up-to-date information प्रेजन तो यहाँ पर आपका option D यानि विकल जी गलत हो जाएगा और इस आज के लिए बस इंतना है and thank you for watching this video